Hello Guys, Welcome to our YouTube Channel. तो इस वीडियो के अंदर डिसकस करेंगे हम Class 7th का Chapter No.1 Integers जिसके Access 1.3 का Question No.5 Question No.5 में Total No. of Parts हमारे 8 है 8 Part को हम डिसकस करेंगे पूरे Part हम डिसकस कर लेंगे इस वीडियो के अंदर और बहुत ही Important Part है यह बात ध्यान रखेगा क्योंकि यह Questions एक्षांस में जरूर आते हैं Properties के उपर Based Question है तो यह जरूर पूछे जाएंगे तो कुछ Properties आपको पता होनी चाहिए जैसे कि For Example Distributive Properties, Commutative Properties यह आपको पता होनी चाहिए Associative Properties तो यह आपको कब पता होगी जब आप हमारी वीडियो को पूरी देखोगे तो अगर आपने हमारी वीडियो में Introduction Part नहीं देखा है Class 7 का Chapter 1 Integers इस Chapter 1 Integers का मैंने Introduction Part बना रखा है Notes को मैंने समझा रखा है अपने जितने भी Notes हैं उनको मैंने आपको समझा रखा है जितनी Properties हैं हर एक चीज महाँ पर समझा रखी तो Please पहले आप उस Part को जरूर देखिएगा जिससे के आपको ये Questions अच्छे से समझ में आएंगे और इस Type के जितनी भी Questions है वह आपको अच्छे से समझ में आएंगे Properties के उपर Based तो यहाँ पर है अपने पास में 5th का A Part यह Part हम डिसकस कर रहे हैं 26 into minus 48 plus minus 48 into minus 36 हम पहले तो हम पास लिख ले दे 26 into minus 48 ठीक है plus minus 48 into minus 36 अब आप ठ्षान से समझना मैं क्या बोल रहा हूं आपको यहां पर आपको क्या करना पड़ता है कि आपको product निकालना है अब आप product आप simple वैसे भी निकाल सकते हो normal तरीके से कि इसको multiply कर दो value लिख दो इसको multiply कर दो value लिख दो और फिर merge कर दो लेकिन आपको यहां पर product ऐसा use करना है एक ऐसी properties उस करना है जिससे कि यह product आपका easy बन जाए ठीक है बिलकुल आसान calculation हो जाए इस types इस questions को आपको solve करना है normal तरीके से solve नहीं करना है कि 20 से minus 48 से multiply कर दो लिख दो minus 48 को 36 से multiply कर दो लिख दो फिर plus कर दो ऐसा नहीं वैसा तो सभी कर सकते हैं बट यहां पर properties का use करके आप कैसे question को easy बनाते हो वो check करना यहां पर question आपका ठीक है कि आपको properties कितनी आती है तो देखे यहां पर properties आने का मतलब है कि यहां पर आपको क्या देखना है देखे यहां पर एक term total number of term कितनी होती है तो मैं आपको बता तो plus minus terms को separate करते हैं देखो यह जो है 26 into minus 48 ठीक है एक group तो यह बन रहा है यहां पर बीच में plus sign आ रहा है फिर एक group minus 48 into minus 36 दिख रहा है दिख रहा है ना group यह दोनों group में देखो common क्या रहा है तो आप कहोगे इन दोनों group में ध्यान से समझना देखो मैं बहुत आराम से समझा रहा हूं आपको अगर एक बार दिमाग में set हो गई ना यह चीज सब चीजे असान हो जाएग आपके लिए इसलिए मैं आपको पूरी कोशिश कर रहा हूं कि आराम से समझाओं और हर एक चीज आपके दिमाग में set कर दूँ मैं ठीक है यहां पर आप दोनों इन दोनों गृर्प में आपका common क्या आ रहा है तो कोगे मैनस का 48 यहां पर भी मैनस का 48 यहां पर है मतलब see mnie common हमारा क्या रहा थिया 48 आ रहा है वाए मैं कहूँगा ठीक है common को लेलो बार यह लेलिया common minus 48 ठीक है, clear है बत, चलो, common बहार ले लिया मैंने, तो अंदर कितना बचा, तो bracket में ले लूँगा, अंदर को में, देखो, 26 into minus 48 में minus 48 बहार आ गया था, तो क्या बचा भई, 26 बचा, clear है बत, कोई दिक्कत नहीं न, चलो, यह minus 48 तो आएगा निए वापस, ठीक है, अब यहाँ प कोई परिशानी यह बताओ, अब देखो, यहाँ पर भी bracket है, और यहाँ पर भी यह वाला bracket है, तो इस वाले bracket को आप क्या कर दो, बढ़ा कर दो, ठीक है, हमें पता नहीं था न, ऐसा bracket अंदर लगेगा, तो आप ऐसे लगा लिया, गोर bracket, क्योंकि अंदर क्या है, एक छोटा करना होता है, तो पहले इसको कर लो, तो minus 48, plus minus क्या होगा हमारा, minus होगा, मतलब 26 में से minus करेंगे, 36, ठीक है, मतलब 1 sign लगा दिया, मने plus minus की जगे, 1 sign लगा दिया, minus, ठीक है, तो minus 48, 26 minus 36 कितना होता है, तो आप देखो, plus minus क्या होता है, minus होगा, मतलब 36 में से 26 minus करो, तो क्या तो होगे 10 आएगा ठीक है लेकिन वैल्यू बड़ी कौन सी है 36 बड़ी 36 के आगे क्या लिगा है साइन माइनस तो माइनस आएगा ठीक है अब देखो 48 को इंटू करो 10 से तो क्या होगा 48 इंटू 10 480 आप डिरेक्ट बोलोगे क्योंकि 10 से मल्टिप्लाय करोगे तो क्या है जीरो आजाएगा बस 480 आजाएगा अब देखो यहाँ पर मल्टिप्लिकेशन हो रहा है न माइनस 48 और यह ब्रैकेट में माइनस 10 है इसा मत करते हैं यहाँ पर माइनस 48 माइनस 10 और इसका अंसर आगया माइनस का 58 है यह भी बच्चे गल्ती करते हैं यहाँ पर ऐसा नहीं है यहाँ पर ऐसा नहीं लिखावा है यहाँ पर ऐसे लिखावा है माइनस 48 और माइनस 10 यह यहाँ पर जो ब्रैकेट में है यहाँ पर माइनस कितने टाइमस हैं आपर माइनस है हमारा even number of times जब हमारे signs even number of times होता है minus sign तो हमारा answer जो आता है वो plus में आता है अगर minus sign हमारा odd number of times होगा तो जो answer आएगा वो minus ये मैं क्यों सिखा रहा हूँ वो आपको पता है ठीक है तो minus और minus 2 है दो means even number of times मतलब जो answer आएगा वो plus का आएगा तो plus का 480 यहां पर कौन सी properties यूज करिए यहां पर हमने करिए distributed properties आप लिख लेना यहां लिख रहा हूँ मैं ठीक है यहां पर यहां पर मैंने देखो common लेके करा ना तो यह जो properties होती है distributed properties होती है distribute करता है clear है तो यहां पर आप लिख सकते हूँ distributed properties distributed property क्या होती है expand करने का काम करती है अभी मैं और आगे आपको question करूँगा तो आप समझ जाओगे यह वाली जो properties हैं यहां पर मैं यहां पर लिख रहा हूँ क्योंकि मेरे पास में फिर यहां लिखुँगा तो मेरे पास में space नहीं रहेगा ठीक है मैं यहां पर यहां पर लिख देना यहां पर bracket डाल के distributed properties क्योंकि property का नाम लिखना जरूरी है question में का है ठीक है, clear है बात, चलिए, वीडियो बहुत लंबी होगी, क्योंकि बहुत सारे पार्ट है इसमें, जितने भी पार्ट से सब डिस्कस करूँगा है यहाँ पर, तो हो सकता है, बहुत बड़ी वीडियो बन जाए, ठीक है, बी पार्ट यूस, बी पार्ट देखते, बी पार्ट अपन easy बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, बताओ, यहाँ पर अपन easy बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, तो एक काम कर सकते हैं, देखो मेरे को, थोड़ा सा आपको number की knowledge होना जरूरी है, जितना आप number के साथ खेलोगे न चीज़े आसान बनती जाएगे, अगर आप देख रहे ह 125 और 8 को, तो 125 इंटू 8 करने पर हमारा 1000 आता है, यह आपको याद होने चीए, कुछ चीज़े याद होने चीए, 500 इंटू 2 करने पर 1000 आता है, 25 इंटू 4 करने पर हमारा 100 आता है, 25 इंटू 8 करने पर हमारा 200 आता है, यह कुछ चीज़े आपको याद होने चीए, ठीक है, जै तो मैं क्या करूँगा 8 और minus 125 को एक group में रखूँगा और 53 को अलग group में रखूँगा जिससे की calculation मेरी easy बन रही है एक तो मैं वैसे normal तरीके से करूँ 53 into 8 करूँ फिर answer आएगा फिर उसको 125 से multiply करूँ कितना लंबा process और यहां पर देखना मैं बस group change कर रहा हूं क्या कर रहा अब चोटा bracket आगा ना इस वाले bracket को तोड़ा बढ़ा कर दो अब अब मैं इसको solve करूँगा तो 53 को into करूँगा minus के 125 into 8 अगर करे हम तो क्या आता है हमारा मैंने आपको बताया 125 into 8 होता है 1000 तो minus का 1000 आएगा बताओ minus का 1000 आएगा प्लस का जी बिल्कुल minus का 1000 आएगा क्यों कि 53 को अगर minus के 1000 से करोगे तो क्या आएगा minus का 53,000 अब आप plus minus का खेल समझ रहोंगे क्या चल रहा है plus minus ठीक है minus का 153,000 आएगा तो यह लिजे minus का 53,000 कौन सी properties यूज की गई है यहापर commutative properties यहाँ लिख लेना आप commutative properties ठीक है clear है बात चलिए आगे बढ़े चलो सी पार्ट सी पार्ट है हमारे पास में 15-25-25-4-10 लिखने में गलती मत करना मैं भी check कर रहा हूं बार बार कि हम गलती नहीं कर दें जिसे की पूरा answer ही गलत हो जाए 15-25-4-10 अब यहाँ पर आप देखो यहांपर भी approach लगाँ, approach ऐसी होने चीज़िये बिल्कुल easy लिखो अगर आप 25- करते हो तो 100 आता है और 100 को अगर 10 से मल्टिप्लाय करोगे तो क्या आएगा 1000 आएगा ठीक है समझ रहो मतलब मैं 00 बनाना चाहरा हूँ यहां पर देखो 125 8 1000 और 1000 से 53 को easy कितना है 1000 इंटू 53 करोगे तो क्या आएगा 53 और 3 0 लगा दोगे मतलब हम आपको less calculation करना चाहरे है अपरोच समय रहे हैं कि आपको इस टाइप से number को set करना है कि आपका answer है na easily calculate हो जाए यहां पर देखो अब इन में भी अपन क्या करेंगे यहां पर भी अपन वही चीज करेंगे community properties लगाएंगे कि हमार को order community property यह होती है कि order change करने पर कोई फरक नहीं पड़ता है answer में ठीक है तो यहां पर भी देखो मैं order change करूँगा और कुछ ही नहीं तो order कैसे change करूँगा मैं 15 देखो 25 4 और minus 10 को मैं multiply कर लूँ क्योंकि मुझे पता है 25 into 4 कितना होता है 100 होता है into minus 10 इस बड़े bracket को अपन solve कर लें 15 into 25 इनको solve करो एक साथ 25 into 400 100 into 10 thousand तो answer जो आएगा तो क्या आएगा 1000 अब बार ही है हमारी sign की तो मैं क्यों even notes concept आपको समझा रहा था अब देखो यहां पर 3 sign आ गए minus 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 तो यहां ऐसा तोड़ी करेंगे minus minus plus plus minus यहां पर minus कितने number of times है odd number of times है odd number of times मतलब क्या होता है जब minus odd number of times होगा तो क्या आएगा answer में minus आएगा तो minus का 1000 ठीक है अब आपको बता है 15 into minus 1000 कितना होगा minus का 15,000 कौन सी property लगी है C में भी हमारी community properties लगी है मैं यहां पर लिख लेता हूं वैसे तो आपको commutative properties clear है चलिए आएए D part पर D part है हमारी पास में minus का 41 minus का 41 into 102 इसको भी आप समझने की गोशिश कीजिएगा minus का 41 into 102 यह important part है क्योंकि यहां पर हमार को question के साथ में खेलना है कैसे खेलना है थोड़ा सा expand करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा थोड़ा सा expand करना पड़ेगा यहां पर जो properties लगाएंगे हम distributed properties लगाएंगे क्यों distributed property लगाएंगे क्योंकि थोड़ा distribute करना पड़ेगा हमें distribute मतलब तोड़ना, तोड़ना किसको 102 को हम तोड़ सकते हैं, कैसे तोड़ सकते हैं कि मुझे पता चला 102 किसके नियरस्ट है, 100 के नियरस्ट है, मतलब हम 102 को क्या लिख सकते हैं, 100 प्लस 2 लिख सकते हैं, ठीक है, तो यह अप्रोच आनी चाहिए आपको बस, मतलब calculation को आप किस तरीके से easy बना सकते हूँ, वो चीज, क्योंकि मेरे को दिखा, 102, 102 मुझे पता हिट कर गया दिमाग में, 102 तो 100 प्लस 2 हो सकता है, ठीक है, तो यह चीज़े आपको हिट करने यह दिमाग में, और यह चीज़े कब हिट करेगी, जब आपकी practice अच्छी होगी, ठीक है, तो माइनस का 4100 आएगा, और माइनस के 41 को प्लस के 2 से multiply करेंगी, तो माइनस का 82 आएगा, आता है, माइनस 41 जा 41, 41, 42 जा 82, टेबल नहीं आती है, तो कोई बात नहीं करके देख लेना, 41 इंटो 2, 21 जा 2, 42 जा 82 होता है, clear है, तो हमने direct लिग लिए 82, अब देखो, यहाँ पर 41 को प्लस के 100 से करेंगे, तो माइनस काई आएगा, और माइनस के 41 को प्लस के 2 से करेंगे, तो माइनस काई आएगा, माइनस प्लस क्या होता है, माइनस, clear है, इतनी चीजे समझ में आ रही है, यह चीजे आप थोड़ा सा खेलना सीख जाओ, ठीक है, एक तो सिंबल के साथ ख 4100 और minus 82 आपको पता है minus minus क्या होता है plus होता है मतलब इन में calculation जो perform होगी वो किसके होगी plus की 4100 में अगर 82 में add करता हूँ तो 4182 होगा answer जो आएगा 4182 आएगा 4100 में अगर मैं बर्यासी add करता हूँ तो 4100 बर्यासी तो आएगा लेकिन value किसके आएगी दोनो value minus की minus ही आएगा देखने की जोरती ने कौन बढ़ा है कौन चोटा है दोनी minus मैं तो minus ही रख दो ठीक है लिख सकते हैं अभी आगे आप classes पढ़ोगे न 8th 9th में जाओगे जब आप सीखोगे कि अपनी तरफ से भी हम कर सकते सब चीज़े ints होती है ठीक है तो 102 को हमने 100 plus 2 लिखा easy करने के लिए clear है क्या ठीक है तो D part तक हमारे solve हो गए अब E part हम solve कर लेते आगे तो चलो इससे तो हम करते है रभ एक बार screenshot ले लो अगर आपको लेना है या note करना है तो note कर लो नोट तो क्या करोगे इतना time में रुकूंगा नी इसक्रिंशोट ने लो फटा फट से अगर नी note किया है तो ठीक है चलो अब अब अटा जेते हैं नी भी लियाओ तो pause करके ले जेना भीया screenshot क्या दिक्कत है चलो E part क्या जाओ अब E part क्या हमारा 625 इंटू माइनस का 35 प्लस माइनस का 625 और इंटू 65 हाँ यहाँ पर क्या प्रूच लगाए तो यहाँ पर सिंपल सा दिख रहा है कि यह एक ग्रूप बनावा आए और यह ग्रूप बनावा है, ग्रूप मैंने आपको समझा दिया, इनके बीच में इंटू है, ठीक है, तो यह ग्रूप है, और इनके बीच में इंटू है, यह ग्रूप है और बीच में प्लस लगावा है, तो इसने प्लस ने ग्रूप को सेपरेट कर दिया, यह ग्रूप बन तो गबराओ मत प्लस माइनस से मत गबराओ आप क्या करो 625 यह ले लो बस का माइनस का मतलो 625 प्लस का ले लिया clear है चलो 625 प्लस का लेने के बाद में आपने लिया इनमें common चलो अब bracket लगा लो बीच में क्या है multiplication ही है आपको पता ही है bracket लगा लिया अब देखो यहां पर हमने common क्या लिया था 625 625 तो आगया बचा गया था माइनस 35 तो हमने लिख लिया यह लो माइनस 35 clear है क्या बात चलो माइनस 35 है और यह वाला bracket बढ़ा कर लो क्योंकि यह इसको bracket में रख दो क्योंकि अभी आगे और प्रॉब्लम आईगी अब देखो यहां पर क्या है sign प्लस है तो मैंने लिख दिया प्लस ठीक है चीजों को समझना ध्यान से यहां आपने क्या लिख दिया प्लस लिख दिया ठीक है अब देखो यहां पर यहां पर 625 मैंने क्या लिया था पॉजिटिव लिया था तो 625 वन जा 625 वन आएगा 1 किसका आएगा लेकिन माइनस का वन आएगा क्योंकि यहां पर क्या है माइनस 1 यहां पर ध्यान रखना बस यहां गया हमारा माइनस 1 और इस चीज को आप समझें क्या किया मैंने 625 होता क्या है जब हम लेते हैं तो 1 से ही होता है यह 625 कॉमन ले लिए तो 625 को डिवाइड करेंगे 625 से तो 1 ताम जाएगा तो यह वन टाम आजाता है ठीक है माइनस ये 35 तो लिया ही नहीं था तो 35 तो as it is लिग देंगे माइनस का 35 ऐसे यहां पर 625 common लिया था 625 तो 625 गया तो कितने टाइमस 1 टाइमस तो 1 टाइमस आ गया लेकिन माइनस था तो माइनस का 1 ठीक है यह चीज होती है यहां पर यहां पर मैंने 1 इसलिए लिखा क्योंकि 1 से मल्टिप्ला होगा माइनस 35 तो यही तो आएगा चलो आगे बढ़ते हैं अब देखो यहां पर 625 है इस ब्रैकिट को पहले पड़ेगे ब्रैकिट बड़ा लगा दो 625 अब देखो यहां पर माइनस का 35 ठीक है प्लस माइनस 2 साइन एक साथ आ रहे है एक साइन करो 65 ठीक है अब आगे बढ़ो 625 प्लस माइनस क्या होगा माइनस होगा मतलब इन दोनों में जो क्या क्या होगा माइनस 5 अगर 35 माइनस करते है तो केतना आता है, 5 मेंさん 5 रहस करेंगे 0,6 मैं ⁠ करेंगे, 4,Howım 38, 30 लेकिन value 65 बड़ा है मतलब minus की value आईगे हमारी अब 65 into 30 करना है आपको तो आप 65 into 30 क्यों कर दो 65 625 into 3 कर दो 5 3 जा 15 3 2 जा 6 7 6 3 जा 18 1 8 7 5 कितनी बड़ी calculation थी पहले 625 को 35 से multiply करते 625 को फिर add करते लेकिन उस calculation को अपने कितना easy बना दिया 1875 लेकिन value कि इसके आएगी minus की क्योंकि एक बार minus है only तो minus यहाँ पर बीच में आपको पता है na multiplication है बात धियान रखना तो minus का 1875 आएगा clear है क्या बताओ कोई परिशानी ठीक है अच्छा यहाँ पर गलती हुए बिलकुल सही है सही है सही है सही है आपने ध्यान नहीं दिया यहाँ पर minus का 35 था ठीक है minus 35 यहाँ पर भी minus 35 ठीक है मैंने plus 35 लिग दिया था ठीक है तो आपको इतनी भी calculation करने की ज़रत नहीं देखो फिर तो आसान है यह जो 2500 ठीक है क्या यहाँ पर जो प्रॉपर्टी होगी वह कौन सी लगेगी आपने खुद ने देखा होगा यहाँ पर distributed distributed तो हो रही है तो distributed properties लग रही है तो यहाँ पर जो property लगेगी वह distributed अगर properties का आपको पता नहीं चल रहा है तो आप मेरी वीडियो जो introduction part है उसको देख लेना तो आपको अच्छे से समझ में आएगा ठीक है f part करते अप f part क्या है बहुत बड़ी video हो गई है चलो कोई बात नहीं लेकिन हमें करना तो पड़ेगा पूरा तो 7 into 50 minus 2 अब देखो यहाँ पर 7 into 50 minus 2 है यहाँ पर पहले से distribute है आपको करने की जरुरत ही नहीं पहली बात तो यहाँ पर भी हमारी distributed property लगेगे यह पहले से distributed देखो पहले से easy form में अब यहाँ पर ऐसे मत करना बच्चे क्या करते 7 into 50 minus 2 क्या होता 48 होता यह 48 लिग देंगे और फिर solve करेंगे नहीं आपको ऐसा नहीं करना आपको क्या करना 7 into 50 minus 2 है ना 7 को पहले तो क्या करो 50 से multiply करो ठीक है 7 into 50 तो 7 5 जा कितना होता 35 35 और यह 0 आजागा 350 ठीक है 7 को 50 से multiply करोगे 350 फिर क्या करो 7 को 2 से multiply करो ऐसी तो करते है अपन तो 7 2 जा 14 माइनस का 14 माइनस था माइनस क्लियर है क्या 350 में से अगर 14 माइनस करेंगे तो 334 336 आएगा sorry कितना आएगा 336 लेकिन 336 value को इसके बढ़ी है plus की है plus ही आएगा कोई दिक्कत ही नहीं तो 336 इसका answer आएगा कोई दिक्कत है यहाँ पर कौन सी properties यूज होई है ठीक है आगे बड़े चलो जी पार्ट करते हैं जी पार्ट क्या है माइनस का 17 इंटू माइनस का 29 ठीक है माइनस 17 इंटू माइनस 29 कैसे करेंगे अपन solve तो यहाँ पर देखो माइनस के 29 को क्या कुछ कर सकते हैं कुछ formation बना सकते हैं क्योंकि आप देखो माइनस का 29 ठीक के करीब है देखो मैं आपको अगर बोलो 70 को इंटू करो 30 से तो आप फटाफट करोगे या नि करोगे बताओ क्योंकि आप क्या करोगे पीछे 0 है न तो 17 इंटू 3 करोगे 17 इंटू 3 कितना होता है 51 होता है और पीछे फटाफट से 0 लगा दोगे और वहीं अगर मैं आपको बोलो 17 इंटू 29 करो पसी ने चुट जाएंगे करके देखोगे समझ रहे हो तो कैलकुलेशन कब इजी हो रही है जब पीछे 0 आ रहा है देखो 29 किसके करीब है 30 के करीब है तो मैंने क्या कर रहा है इसको 30 बनाने की कोशिश करी ठीक है तो 29 को मैं किस फॉर्मिट में लिख सकता हूं मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं 30 माइनस 1 के फॉर्मिट में लिख सकता हूं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन 30 माइनस 1 तो हमारा प्लस का 29 होता है यहां पर माइनस का 29 है माइनस का 29 कैसे लिखूंगा मैं मैं लिखूंगा माइनस का 30 और प्लस गए, चलो, तो minus का 30 लेना पड़ेगा, plus का 1 लेना पड़ेगा, जब जा कि हमारा क्या बनेगा, minus का 29 बनेगा, ठीक है, तो हम लिखे लेता है, minus का 17 ठीक है, into minus के 29 को, बस format change कर रहा हूं, इसका, मैं इसको ऐसा लिख रहा हूं, minus का 30 और प्लस का 1 और कुछ भी निये है टीक है यहाँ पर कौनसी प्रॉपरटी अगर मी और यूस कररे है तो यहाँ और भी Distribute ू कर्रेहां चरेही के तोड़ने काम बिम्च वह ओप समें दिस्टरमीटिगं को तोड़ दिया ऐसे किए यहां पर मैनस 17 है तो आपने लिखाओ मैनस 17, okay, मैनस का 30, अब देखो यहाँ पर sorry, अपन वापस से फिर वह वह वाले process पर जा रहे है, देखो, मैनस का 17 को अगर मैनस के 30 से multiply, अब यहाँ पर ऐसे करना है, मैनस के 17 को मैनस के 30 से multiply करोगे, जैसा कि अभी मैंने किया था, कितना आया था, 51, 17 into 3 करा 51 और एक 0 लगा दिया हो गया 17 into 30 अब minus minus क्या होगा मारा plus आपको पता है minus की value minus से multiply हो रही है क्या होगा plus अब minus के 17 को plus के 1 से करना है एक बड़ minus के 17 को plus के 1 से करेंगे तो क्या हैगा minus plus minus मतलब value जो आएगी हो minus क्या हैगी 17 into 1 कर दो 17 आएगा 1 plus 1 minus 1 plus minus क्या होगा मतलब इन में जो calculation perform की जाएगी वो किसके की जाएगे minus की की जाएगी तो 500 10 में से 17 less कर दो 10 में से 7 less करेंगे 3 यहाँ पर हमारा कितना हो जाएगा 0 क्योंकि इसने carry देती है यहाँ 0 होगया अब 0 में से 1 जाएगा नहीं तो यह भी इसको carry देगा तो 10 में से 1 जाएगा 9 यह कितना हो गया अब इसने carry देती है इसको तो 4 हो गया 493 तो यह answer जो आएगा 493 किसका आएगा plus का यह minus का प्लस का आएगा क्योंकि plus की value क्या है मारी बढ़ी है तो 493 का answer आएगा यहाँ पर कौन सी property डिस्ट्रिबूटी प्रोपटी जो जोगी है clear है तो कौन सा part हो गया हमारा 70 into minus g part भी हो गया h part भी कर लेते हैं यहीं पर h part है हमारा minus का 57 into minus का 19 plus 57 ठीक है पूरा approach का game है बस और अगर आपने video देख ली ना पूरी सब चीजे समझ में आ जाएगी आपके कैसे क्या चलता है अब देखो यहाँ पर यहाँ पर अपन क्या करेंगे comment देखेंगे यहाँ पर comment दिख रहा है क्योंकि यहाँ पर भी मैं को 57 दिखा यहाँ पर क्योंकि आपको पता है एक ग्रूप तो यह है बीच में इंटू है फिर एक ग्रूप यह है ऐसा यह ना या नहीं है नहीं ऐसा नहीं है बिलकुल सही है ऐसा नहीं है क्योंकि आपने देखा सब ग्रूप तो अपने किस से बनते हैं plus minus से बनते हैं into, एक गुरूप तो भया अपना ये वाला है पूरा और एक गुरूप ये वाला है, समझ रहो? प्लस माइनस ही तो separate करता है तो ये एक group बन रहा है पूरा यहां तो बीच में into है ना तो ये एक group है और ये एक group है इन दोनों group में अगर हम देख रहे हैं तो कौन आ रहा है common 57 आ रहा है तो मैंने लिखा 57 को बाहर ठीक है 57 को हमने का कर दिया अब पहले तो आप क्या करो इनको solve कर लो थोड़ा सा जिससे की आसान हो जाएगा देखो माइनस into होगा माइनस की value से तो क्या होगा plus की value आएगी मतलब हम इसको ऐसे लिख सकते ना 57 into 19 लिख सकते हैं माइनस माइनस क्या हो जागा प्लस हो जागा तो 57 into 19 कर दो और यहाँ पर क्या है 57 है यह मैंने easy करने के लिए कर रहा है क्योंकि मैं minus 57 को minus 19 से multiply करूँगा तो value जो आएगी वो plus की आएगी आपको पता है minus minus क्या होगा plus तो 57 into 19 करने पी प्लस की value आएगी तो मैंने क्या कर रहा है अगर यहाँ पर 57 और minus 19 क्या कर दिया प्लस 57 और प्लस का 19 और यहाँ पर प्लस 57 अब देखो गौन ले सकतो है आप easily क्या आएगा common 57 अगर यहाँ पर 57 common आ रहा है ठीक है तो यहाँ कितना बचा 57 तो common आ गया यहां तो 1 लिखना ज़रूरी है 57 को डिवाइड कोंगा क्योंकि यहां पर बीच में क्या है प्लस है तो प्लस 1 19 प्लस 1 क्या होता है आपको पता है 20 होता है तो 57 इंटू 20 57 इंटू 20 कर दो तो आप कोगे 57 इंटू 20 क्यों करें 57 को 2 से multiply कर देंगे 7 तू या 14 5 तू या 10 11 11 14 एक 0 है एक 0 लगा दो ठीक है दोनों वैल्यू प्लस की है ना तो दोनों वैल्यू प्लस की है तो कोई दिक्कत ही नहीं तो 1140 आपका answer होगा clear है तो properties का use करके जो हमारी questions है वो कितने आसान बन रहे है वो आपको पता है clear वीडियो तो लंबी हुई है कोई दिक्कत नहीं लेकिन questions भी तो कितने सारे थे हैं ठीक है तो मैं खुद चाहरा था कि shot में इसको निम्टा दू लेकिन निम्टा नहीं पाया मैं ठीक है करी नहीं पाया क्योंकि मैं पूरी चीज आपको समझा नहीं है मैं चाहता हूं कि आर पूरी मतलब कुछ भी चीज नहीं रहे है आपको हर एक चीज समझा दू मैं इस टाइब की मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बैल आइकन को जुरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे की अपकमिंग वीडियो के नॉट तो टाइम मिलते रहे थैंक यू सो मच